हेलो स्टुदेंस, वोप यू ओल आर फाइन, जैसे क्या आप चानती हूँ, मुझे आपको कुस्छी टॉपिक क्लियर करने हैं, प्राक्टिकल ही आपको समझाने हैं, इंसाथ न्यू शीट, डिलीटर न्यू शीट, रीनेम शीट, रिलेटिव रेफरेंस, अबसे रेफरेंस, मिक्स रेफरेंस, एंड टुड़े, टुड़े फांक्शन, ओके, तो फर्स्ट फर्स्ट आपको सबसे लास्ट में मेरी स्क्रीन पर प्लेस का सिंबल दिखाया दी रहा है, आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे, आपकी एक शीट फाइब इंसर्ट है, एक और भी है, आप क्या क करना है, राइट क्लिक करना है, और यहाँ पर इंसर्ट का ऑप्शन आएगा, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, तो आपके पास यहाँ पर ऑप्शन आएगा, वर्क शीट, एंड ओके करते हो, आपकी शीट 6 इंसर्ट हो जाती है, ठीक है, नापके इस हाउट टु डिलीट डिलीट करने के लिए, आपको जोन सी शीट डिलीट करनी है, आप उस पर राइट क्लिक करेंगे, आपको डिलीट का बटन दिखाए देका, आप उसको क्लिक कर देंगे, तो अभी मैंने शीट 6 डिलीट करी है, शीट 5 को डिलीट करना है, आप इसके उपर राइट क्लिक करे जब डिलीट करेंगे तो आपकी शीट 5 भी डिलीट हो जादी है ठीक है नेक्स्ट आपके केस हाउ टू रीनेम आ शीट रीनेम करने के लिए जैसे शीट 1 शीट पर मैंने एपसल्यूट रेफरेंस का डेटा लिखा हुआ है तो आप इस पर शीट 1 पर राइट क्लिक करेंगे आपको रीनेम का ओप्षन शू होगा और आप निया नाम देना शुरू करतेंगे तो मैं इस पर एपसल्यूट रेफरेंस ही लिख रही हूँ अपने टॉपिक के कोडिंग लिखते है शीट 2 में जैसे लिखा हुआ है टॉपिक के नेम तो इस पर मैं एक और मैथर से सिखाने चाहरी हूँ आप डबल क्लिक करेंगे और अपने नेम देना स्टार्ट करेंगे इमाइन दे द्या टॉपिक और आप एं ट्रिक करेंगे आपका रीनेम हो था ऐसे ही आप चुक भी जीए और मियने कर सकते हैं राइच करके है यह डबल घ्लिक करके ओके आपका next topic है relative reference आप देख सकते हैं last class में मैंने आपको relative reference के बारे में explain किया था जैसे आपको यहाँ पर 65 जो एक cell है EF3 उसका answer 65 है यहाँ फॉर्मला बार में देख रहे होंगे यहाँ पर sum आ रहा है bracket में B3 से लेकर E3 है तो यहाँ पर 11 जो B3 cell से लेकर C3 18, D3 18 and E3 18 को add किया था तो यहाँ पर यह answer आया था अब आपको हमें other cells के भी answer निकालने है तो आपको क्या करना है पहले में यह answers delete कर देती हूँ आपने बस इस वाले cell पर formula लिखने के बाद इसको copy करना है right click करके आपने इसको copy किया और next cell में आके right click करके आपने paste कर दिया तो आप देख रहे हैं आपका answer different आया है और यहाँ पर आपका formula भी change है जब आप कोई भी copy करते हैं data कोई भी formula copy करते हैं और इसको जब paste करते चले जाते हैं तो answer आपका different आता है क्योंकि यहाँ पर आपके cell change हो रहे है आप देख सकते हो आपका इस वाले cell पर cell की value थी B3 से E3 यहाँ पर B4 से E4 और B5 से E5 आपको formula भार में उपर यहाँ पर यहाँ पर शो हो रहा होगा ठीक है सारे change हो रहे हैं last में again मैं अगर copy करती हूं राइट क्लिक करके जैसे मैं इसे copy करती हूं और मैं यहाँ पर paste करती हूं इसका answer तो आपका answer change है और formula बार में आप देख सकते हैं आपका formula भी change है आपको formula में दिखाई दे रहा है last B7 से E7 ठीक है that is called relative reference next topic है आपका absolute reference absolute reference में क्या करती है जब आप कोई वी चीज copy करती है sell तो वो change नहीं होता तो आप उसके लिए dollar का sign use करते हैं आपको मैं करके दिखा रही हूं आप इस table में देखे हमने total निकाला हुआ है और F column में मैंने copy के marks लिखे हैं मैं हर बच्चे को copy के 10 marks दे रही हूं तो grand total क्या होगा मुझे हर बच्चे के जो total marks है 75, 74, 66, 57, 65 इसमें 10 add करना है तो क्या formula मैं generate करूंगी equal to 75 कहां लिखा हुआ है G3 में G3 ठीक है and plus मुझे किसे add करना है F3 को F3 ठीक है मैं इसका size enlarge कर देती हूं आप देख सकते हैं इसका answer 85 आया है और formula बार में बार बार फार्मला था G3 plus F3 मैंने आपको सिखा है था absolute reference में dollar का sign up यूज़ करते हैं अभी मैंने use नहीं किया है इसका reason में समझाने जा रही हूं अब जब हम इसे copy करेंगी इसको मैंने copy किया right click करके copy then next column में मैंने इसे paste किया तो आप answer क्या देख रहे है answer 74 है बलकि होना क्या चाहिए था it should be 84 क्योंकि हम तो 74 में 10 add कर रहे हैं अब formula क्या बना G4 and F4 क्योंकि 74 G4 में है और यहाँ पर F4 है हमें F4 नहीं हमें क्या add करना था F3 that means आपको मैं clear करने देना चाहती हूँ हमें हर बार total में हमें copy जो है copy की जो 10 marks है वो F3 है हमें हमीशा F3 ही plus करना है वो F4 या F5 चेंज नहीं होना चाहिए जब आप चेंज नहीं करना चाहती है यसे first formula में मैंने लिखा था G3 plus F3 हमें F3 चेंज नहीं करना है तो यहाँ पर मैं dollar का sign यूज करना है F के आगे भी और 3 के आगे भी जो मुझे चेंज नहीं करना copy के marks 10 है वो हमेशा 10 ही यही column हमेशा add हो that means G3 plus F3 G4 plus F3 G5 plus F3 G6 plus F3 F3 कभी चेंज नहीं होना चाहिए बाकी copy paste करने पर चेंज हो देने चाहिए यह लिखने के बाद मैं enter paste करती हूं answer is on the screen और जब मैं इसे copy करती हूं और यहाँ पर paste करती हूं आप answer देखेंगे 84 हो गया है यहाँ पर जब मैं paste करती हूं answer 76 हो गया है और एक और method मैं आपको सिखाया था ड्रैक करने का तो आणसर 65 गया है दाट मींज डॉलर इंसर्ट करने से वो एक जल कभी भी चेंज नहीं होता ड्रैक करने पर और जिस पर डॉलर नहीं इंसर्ट किया है वो चेंज हो जाता है आप फार्मला देखिए G3, G4, G5, G6, G7 चेंज हो रहे है बट जो F3 है वो स्टिल है क्योंकि मैंने उसके आगे डॉलर का साइन यूज किया है वो पापको ये absolute reference समझ आ गया होगा next topic है आपका mixed reference mixed reference में बताने जा रही हूं and today date just look on the screen मैंने यापे सिफ equal to today and bracket यूज किया है जैसी मैं enterprise करूंगी तो आज 7th of में है तो screen पर 7th में शो हो गया है ठीक है ओके जोन से भी आपकी date होगी system पर जोन से भी date mention होगी सही system की date होगी PC की date होगी तो वो ही शो हो जाएगी आगे function ते equal to month bracket today bracket parenthesis close and parenthesis enter तो month है हमारा 5th month चल रहा है May तो वो शो हो जाएगा next अगर आप day करते हैं day today parenthesis again parenthesis today हमारा 7th day है day कौन सी day है आज 7th date है वो आज जाएगी अगर आप year करते हैं equal to today sorry मैंने year लिखना है पहले year today brackets then 2020 is the year okay okay student last topic is mixed reference mixed reference में इन बच्चों के यह यूटी के marks हैं 10 marks copy के हमने इसको add कर रहे हैं मालो तो क्या करेंगे हम formula हम mixed reference में जो दो डिजिट्स अगर आपकी हैं तो एक में हम कॉलम के आगे और एक में हम रो के आगे हम dollar का sign यूज करते हैं like column मेरा B है उसके आगे मैंने लगाया है क्योंकि यह column हमेशा same रहेगा अगर में नीचे आती हूँ तो column मेरा same रहेगा और यहाँ पे जो row number है वो मेरा same रहना चाहिए जो भी same रहना चाहिए मुझे के आगे dollar का sign यूज करते हैं तो मैंने यहाँ पर यूज किया मुझे add करना है 11 को 10 से 11 है मेरा B4 plus C3 dollar B4 plus C dollar 3 enter press करते ही answer आ गया आप में बाकी अगर answers निकालती हूँ ड्रैप करती हूँ तो बाकी answers आ जाते हैं और आप formula बार में देखिए B4 आपका B5 हो गया है बट C3 C3 ही रहा है that means जब भी कभी आप column के आगे लगाते हो तो column same रहता है number row number change हो जाता है और जब कभी आप row के आगे लगाते हो तो 3 same रहता है और column same हो जाता है देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं B6 C3 है B7 C3 है और B8 C3 है चीक है यह आपका mixed reference आपके सारे topic इस chapter के complete हो गए है hope आप इन वीडियो को again and again देखिए practical की practice कीजिए all the best